हेलो एब्रिवन वेल्कम टू मै चैनल चीनल सी ची जीफ पूजा क्यात रुपल सी फ्रीकोर्स सीरीज। तो आज की क्लास में हम लिब्रे आफिस इंप्रेस प्रोग्राम के अंदर Slide menu में Change Slide Master, New Master और Delete Master option को समझने वाले हैं इन option का क्या काम होता है हमारी slide पर तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class तो Libre Office Impress program के अंदर आपको यहाँ पे Slide menu में Change Slide Master, New Master, Delete Master नाम से आपको तीन option दिखाई देंगे Generally जब आप presentation file पे काम कर रहे होंगे तो आपको यहाँ पे New Master, Delete Master को option highlight होता हुआ नहीं दिखाई देंगा तो जब आप Change Slide Master option पर आएंगे और जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीकी का Available Master Slide नाम से कुछ एक dialogue box open होगा और जिसके अंदर आपको कुछ इस तरह की slides दिखाई देंगी जाने किएगा आपने अगर किसी ऐसी slide पर आप काम कर रहे हैं जिस पर कोई color, design, कोई theme आपने नहीं लिया है तो उस अपर उसमें आपको Available Master Slide में सिर्फ एक ही Master Slide दिखाई दे और अगर आप इस पर क्लिक करोगी किसी पर भी और जो आप OK कर दोगी तो आपकी slide का style आपको बदला हुआ दिखाई देगा आप इस चीज़ को समझने के लिए हम एक new slide ले ले लेते हैं इस चीज़ को समझने के लिए हम control प्लस end प्रेस करते हैं अलिवर्य ओफिस के प्रोग्राम पर आते हैं और इसमें हम उस option को यूज़ करके देखते हैं मालनी जी आपर हम slide menu में गए हमने यहां से chain slide master पर क्लिक किया उसकी बद हमें आपर available master slide के अंदर एक slide कर design दिखाई दिखाई दिया आप view menu पर जाएए आपको यहां पर master slide नाम से एक option दिखाई देगा आप इसको click करिए click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का view आपको दिखाई देगा तो slide master का इस्तमाल हम लोग करते हैं slide पर कोई भी object है कोई भी text box है उसको color design करने के लिए माल लीजिए एक simple सी plane slide थी अब मैं ये text box को select करती हूँ select करने के बाद हम जाते हैं properties option पर तो यहां पर हम इस text को board कर लेते हैं उसके बाद यहां पर color पर जाकर एक color इसको दे देते हैं उसके बाद highlighter color में अगर आप देना चाहो तो दे सकते हैं मैं या से highlighter color दे देती हूँ इसको कोई भी और अब हम again view menu में जाके फिल से normal option पर क्लिक कर देते हैं और हम इस view से बाहर आ जाते हैं अब जो color design मैंने वहां दिया था वो आपको यहां पर भी same दिखाई दे रहा है अब यहां पर अगर हम slide menu में फिर से जाते हैं फिर से change slide master option पर क्लिक करते हैं तो आपको यहां पर slide master इस तरह का दिखाई देगा अगर मैं scope की कर दूँगी तो यहां पर आपको कोई changes अभी भी नई दिखाई देगा तो ध्यान दखिएगा तो हम जा रहे हैं sidebar option पर जिसमें यहां पर आपको मैंने पिछली class में master slide option की बारे में बताया था जिसके जरीए हम लोग slide पर design themes वगरा करने लगाते हैं तो यहां पर आपको मैं कोई दूसरा theme अपलाई करके दिखा देती हूँ मैंने आपको एक theme पर क्लिक किया अब यहां पर कई सारी slides जो है उनको मैंने एड कर लिया अब slide master menu में जाएंगे तो देखेंगे new master और delete master option भी highlight हो चुका होगा क्योंकि हमने इस पर theme लगा दिया है अब यहां पर अगर हम new master पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक नई slide एड हो जाएगी उसी theme के साथ अबर हम slide पर जाते हैं और यह theme यह slide के साथ हमें delete करना है तो हम delete master पर क्लिक करेंगे और वो theme और slide दोनों या delete हो जाएंगे तो basically जब आप कोई slide पर design theme लगाते हैं तो उस पर theme को change करने के लिए हम change slide master का use करते हैं उसके लाबा new master हम यूज करते हैं नई slide लेने के लिए और delete master यूज करते हैं उसी slide कर जो हमने new slide master लिया है एक नई slide लिये उसको delete करने के लिए और ये option ध्यान रखेगा अगर आप use करने जा रहे हैं तो आपको तभी समझाएगा जब आपने यहापर design theme को इस तरह का दे रखा होगा क्योंकि उसी पर ये option आपके काम करते हैं तो आज की class में आपने slide menu के अंदर change slide master option को जाना change slide master option क्या होता है और इसका इस्तमालम slide पर किस तरीके से करते हैं या फिर इसका इस्तमालम slide पर कब करते हैं तो उमीर है कि आपको अच्छी class समझाई होगी next class में हम इसी तरीके से कुछ और options के बारे में बात करेंगे मिलते हैं next class में